और दर देखिए दिली अंसियार सोनीपत में भीश्वन आग उगलने वाली गर्मी पड़ रही है जहां गंभीर हीट वेव के चलते नागरेक अस्पतालों में मरीजों के जो संख्या है अस्पताल में OPD पंजिकरन के लिए महिलाएं धूप में खड़े होने को मजबूर है लाइन में कतारों में खड़े हुए मरीजों के लिए पंखे की विवस्ता तक नहीं है अस्पताल का सेंट्रॉलाइस्ट एसी भी बंद है अब 42 डिग्रित आपपान में होस्पिटल में पीने के पानी की विवस्ता तक नहीं है महसम विबाग ने हरियाणा राज्ट के 17 जिलों में रेट अलर्ट जारी किया है और पाँच जिलों में औरेंजलट जारी किया है दिल्ली NCR समेते उत्री मैदानी इलाकों में लगातार परचेंट गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है और होस्पिटलों में OPD की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है हलांकि परचेंट गर्मी के बीच जहां नागरिक होस्पिटल में तमाम परकार के इंतजाम होने चाहिए कहीं न कहीं लंबी कतारों में लोग खड़े जरूर हैं लेकिन पंक्टों की पूरी तरह से विवस्ता नहीं है हलात ये भी है कि लोग जो है दूप में खड़े होने के लिए मजबूर हैं सामने एक तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ खास तोर पर देखिए एक लंबी कतार जो है यहाँ ओपीडी पर जिकन के लिए लगी गई है और खास तोर पर ये सामने एक तस्वीर महिलाई जो है लाइन में खड़ी जरूर है लेकिन धूप में खड़े होने के लिए मजबूर है और यहाँ पर कोई पंखे की भी विव खाल है और किस परकार से यहाँ पर रहे हैं यह तस्वीरों के मादम से खुद बेखुद देखा जा सकता है सेड़ भी पूरी तरह से कवर नहीं है क्योंकि पूरी तरह से कवर ना होने की वज़े से स्थिती यह है कि महिलाएं जो है जूप में खड़े होने के लिए 40 डिगरी से ज्यादा जा पहुंसता है और ऐसे में हिट वेव का प्रकोब लगातार देखने को मिल रहा है और डॉक्टर की यहीं सला है कि बढ़ती भी गर्मी के बीच बहुत जादा जरूरी हो जबी घरों से बाहर निकले हाला कि अगर बात करें जिस परकार से डॉक्टर गर्मी का रूप यहां दिखा जा सकता है एविवस्ताव के बीच लोग जो है गगैर किसी पंखों के से नीचे यहां पर से खड़े हुई है और गर्मी के कारने चोड़े चोड़े बच्चों का भी हाल भी हाल है और मरीज जो है लगातार होस्पिटल में पाउच रहे हैं यह सलाह दे रहे हैं कि गर्मी से बचले के लिए ज्यादा से ज्यादा पानी पीए और खास तोर पर नेमु पाने का प्रियोग करने के साथ साथ सिर पर कपड़ा ढखकर बाहर निकले बेह ज्यादा जरूरी हो तभी घरों से बाहर निकले इंडिया जोज हर्याणा के लिए राम सिंग्मा